नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
M I four.
पर DPI setting कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको DPI setting करना है, ठीक है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको शो करके बताऊंगा सेटिंग कहाँ पर है, ठीक है, आपको क्या-क्या करना होगा DPI setting के लिए, तो वो सब कुछ जानने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देख लेना है, तब जाके आपको समझ में आएगा कि DPI setting को यूज़ कैसे करना है, कहाँ पर जाके आपको करना होगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वह शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, अगर दोस्तों आपको DPI setting करना है तो दोस्तों जाइए अपने सेटिंग के अंदर पे। तो दोस्तों DPI setting दो तरह की होते हैं। एक दोस्तों लोग सर्च करते हैं फ्री फायर का, लेकिन दोस्तों अभी मेरे जो फ़ोन है उसमें फ्री फायर के लिए नहीं है, ठीक है, फ्री फायर यहाँ पर मैं यूज़ नहीं करता हूँ। तो दोस्तों DPI setting जो है फ़ोन के अंदर पे भी होता है, फ्री फायर के गेम पर भी होते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करें फ़ोन के DPI setting के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जाना है अबाउट फ़ोन पे। यहाँ MIUI version जो दिखाई दे रहा है उसमें आपको 7 बार क्लिक करना है और आपको यहाँ पर शो करेगा you are now a developer. तो जब आपको यह चीज़ शो करेगा, एडिशनल सेटिंग पर जाके नीचे जाके आपका डेवलपर ऑप्शन ओपन कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे जाना है यहाँ पे, तो नीचे पर जाके दोस्तों आपको मिलेगा स्मॉलेस्ट वाइट ऑप्शन। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो मेरा ऑप्शन है वो सेट किया हुआ है 392 DP के अंदर पे। तो अगर आपको सेट करना है इसको तो दोस्तों यहाँ पर टैप करें, इसको डिलीट करें और दोस्तों आप यहाँ पर रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल तो दोस्तों यहाँ पर अभी मैं, आ, मैं इसको सेट करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि दोस्तों कुछ भी करने से मेरा जो रिकॉर्डिंग है वो चला जाएगा, ठीक है। तो इसके वजह से यहाँ पर चेंजेस आपको करना होगा। तो अगर आपको पता है कैसे कैसे करते हैं आपके DPI setting को, तो आप यहाँ पर फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं सोच रहा हूँ कि DPI के अंदर पे एक कंप्लीट वीडियो tutorial बना जाए, बनाया जाए। तो दोस्तों अगर आपको भी चाहिए उसके अंदर पे एक कंप्लीट tutorial, तो दोस्तों आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा comment करके बता दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये हो गया आपका DPI setting, तो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बिना किसी दिक्कत के आप जाइए DPI setting को रीसेट करके यूज़ कीजिए। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाए। Thanks for watching.